दिल्ली कैप्टर्स को लखनोस उपर जोएंस के खिलाफ शांदार जीत मिली है। इस जीत के साथ दिल्ली ने प्ले आउप में पहुशने की उमीद को बरकरार रखा है। रिशपन्त की अगवाई वाले दिल्ली कैप्टर्स इस सीजन अभी तक अपने सारे लीग मुकाबले खेल चुकी है जिसमेजसे साथ मुकाबले अपने नाम कर चुकी है। दिल्ली 14 मैचों में से साथ जीत के साथ 14 पॉइंट्स अपने नाम कर अंक तालिका में पांचवे कि दिल्ली का NIT Run rate 0.377 है आपको जानकर शायद हैरानी हो सकती है लेकिन दिल्ली अभी भी प्लेइआफ के लिए क्वालिफाई कर सकता है दिल्ली कैप्टल्स का भविश्य अब DC के पास नहीं बलकि अन्नी टीमों के पास है यहां से दिली तभी प्ले आफ के लिए क्वालिफाई कर सकेगी जब पैट कमिंज की अगुआई वाली संराजस हैदराबाद को बड़ी हार मिलेगी हैदराबाद अभी तक इस सीजन कुल बारा मुकाबले खेल चुकी है जिनमें से साथ जीत के साथ अंक तालिका में चौथे स्थान पर है हैदराबाद का निट रन रेट प्लस सुन्य दशमलो 4-6 है हैदराबाद के भी 14 अंक है और दिली के भी 14 अंक है ऐसे में अगर हैदराबाद अगला दोना मुकाबला हार जाती है तो हैदराबाद और दिली दोनों के पास 14-14 हो जाएंगे यहां पर सारा खेल बचेगा दुस्तरा मुकाबला 19 मई को पंजाब किंग्स से खिलाफ खेलना है अगर हैदराबाद को दोनों मुकाबले मिला कर कुल 194 बेरनों से हार मिलती है तो उसका निट रन रेट दिली से खराब हो जाएगा इसके बाद अगर चिने सुपर किंग्स भी रॉल चैलेंजर बैंगलूर कर सकती है ऐसी वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें